Hello Friends, Oxford Estrogenica Covishield Yes, आपने सही सुना, आज मैं Covishield पर बात करने जा रहा हूँ लेकिन कभी आपने यह इस बात को सोचा कि आज इतने दिनों के बाद क्यों Covishield को लेकर बाते हो रही है Yes, यह Covishield भारत सरकार ने सबसे पहला Corona Vaccine launch किया था इंडिया के अंदर तब से लेकर Covishield के अलावे Covacin and Sputnik 5 को भी Approval मिल गया इसके बाद Jaikov D को भी Approval मिला हुआ है और अफकोर्स Moderna को भी Approval मिल चुका है लेकिन आज इतने दिनों के बाद क्यों Covishield पर चर्चा हो रही है Covishield पर चर्चा करने इसलिए जरूरी है क्योंकि आज मैं उन लोगों से जुरना चाहता हूँ जिनोंने दो डोस Covishield का लगवा लिया है दो डोस Covishield लगने के बाद भी कुछ लोगों के मन में आज भी दिक्कत है आज भी वो तकलीफ में जी रहे हैं आज भी वो पस्ता रहे हैं उनका यही मानना है यह सोचना है कि उन्होंने दो डोस Covishield लगवा कर बहुत गलत किया उनकी इम्मूटी धीरे धीरे वीक होती जा रही है इम्मून रिस्पॉंस अच्छा नहीं मिल रहा है एंटीबडीज का काउंट उनमें कम होता जा रहा है तो आखिर क्या benefit हुआ इस Covishield लगा कर तो आज मैं उन लोगों से जुड़कर कुछ कहना चाह रहा हूँ मेरे इस वीडियो को आप आज पूरा देखेंगे और पूरा देखने पे आपको सारा answer clear हो जाएगा कुछ मन में queries and confusion भी होंगी Covishield को लेकर वो भी clear हो जाएगा और कुछ लोगों का ये मानना है कि अब तीसरा dose भी लग जाना चाहिए Covishield का तो क्यों ऐसा मानना है और क्या सच में लग जाना चाहिए इन सभी का answer आपको मिल जाएगा इस वीडियो के अंत होते होते तो आईए बने रहिए मेरे साथ देखे इस वीडियो को पूरा Oxford AstraZeneca Covishield इंडिया में इसकी manufacturing SII करती है That is Serum Institute of India अगर आप Corona Vaccine Lineage को देखो तो ये first vaccine है जो कि Government of India ने भारत में अप्रूव किया था Age wise 18 साल से उपर इसे लगाया जाता है 18 साल के नीचे ये contraindicated होता है अगर आपको फिर भी ऐसी किसी vaccine की जानकारी चाहिए जो 18 साल से नीचे लगाई जा रही हो तो मेरा ये previous वीडियो आप देख सकते हो जिसमें मैंने आपको explain किया है 12 से 18 साल की उम्र के लिए ये vaccine है और खास कर ये needleless vaccine है कहने का मतलब इसमें सुई भी नहीं है बिना सुई के आप इस vaccine को inject कर सकते हो patient के अंदर, persons के अंदर तो जानने के लिए आप देख लीजे हमारा ये वीडियो और जाइडस ने इसको इजाद किया है फार्मा जेट के साथ मिल कर Secondly, root wise अगर आप देखो तो इसे intramuscularly लगाना है Deltoid region में generally इसको लगाई जाती है Generally आप देखो तो coronavirus के against जितनी भी vaccines है सभी को intramuscularly ही देना होता है लेकिन आने वाले समय में एक नजल spray वाली vaccine भी भरत biotic तयार कर रही है उमीद लगाया जा रहा है कि साल के end होते होते वो vaccine भी market में launch हो जाएगा बहुत simple सा vaccine होगा वो just take a spray की तरह होगा जो आपको नजल मिकोशा में जस छिड़क देना है इस नजल vaccine के छिड़काओं से ही आपको COVID-19 से बचावा मिल जाएगा तो आप just tuned रहे हैं आप just मेरे चैनल को subscribe किये रहे हैं आपको ये वीडियो भी बहुत fast मिल जाएगा dose के अगर बाते करते हैं तो ये double dose में फिलहाल दी जाती है पहले dose के बाद दूसरा dose initially 4-6 हफतों में लगाया जा रहा था बोला जा रहा था 28 दिन लगाने पे इसका immune response सबसे अच्छा मिलता है लेकिन with time देखा गया कि अगर 6-8 weeks में लगा है ये vaccine तो immune response बहुत अच्छे मिल रही है बाद में 10-12 weeks में immune response और भी अच्छे मिलने लगी तो बीच में आपने देखा होगा guidelines कह रही थी कि 10-12 weeks में इस vaccine को लगाना है second dose लेकिन currently जो approved है government of India द्वारा वो है 12-16 weeks तो maximally अगर response आपको चाहिए तो 84th day yes, 84th day आपको इस vaccine का second dose ले लेना होता है तो generally corona vaccine में आप देखो तो सारे double dose में ही available हैं लेकिन अगर single dose की बाते करे तो Johnson & Johnson ने भी एक vaccine, Janssen vaccine launch किया है जिसको आप single dose में लगा सकते हो of course 18 साल से उपर वाले वेक्तियों को ही लगेगा लेकिन एक dose sufficient होता है अगर इस vaccine के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो मेरा ये previous वीडियो भी आप देख सकते हो मैंने A to Z बताया है इस vaccine के बारे में ये भी बताया है कि क्या महिलाओं को ये vaccine लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए तो kindly देखे हमारा ये भी वीडियो जहां तक इस vaccine के side effect का सवाल है side effects अगर आप देखते हो तो बहुत मामूली सा होता है mild सा symptom जिसमें मिलता है कुछ खास cases होते हैं जिसमें थोड़ी severity बढ़ सकती है तो generally इनके complications को दो पार्ट में बाढ़ दिया जाता है या तो local complications हो सकता है या systemic complications हो सकता है local complications होने का मतलब है कि जहां आपने injection लगवाया है उस side पे थोड़ा redness अच्छा जाएगा swelling होगी, pain हो सकता है arms को move करने में थोड़ी से दिक्कत हो सकती है अगर systemic complications की बात करते हैं तो इसमें fever हो सकता है थोड़ा mild grade headache हो सकता है nausea filling रहती है vomiting सा हो सकता है shoulder pain होता है इसमें backache हो सकता है इसमें leg pain भी हो सकता है एक muscular myalgia सा रहता है थोड़ी सुस्ती, थोड़ा weakness सा इसमें हो सकता है ये सारे symptoms generally first 2-3 days ही आपको रहती है and generally 5-7 दिन के अंदर ये manifest कर जाता है एक बार एक हफता अगर बीट गया तो फर इस vaccine का कोई खास side effect आपको देखने को नहीं मिलता है and इस vaccine को generally 18 years के नीचे नहीं लगाया जाता है इसलिए ये एक contraindication में गिना जाएगा plus ये vaccine जिस भी component से बनी है अगर इनसे आपको reaction है पहले से आपको पता है कि आपको allergic manifestation हो जाता है इन खास component से तो आपको इस vaccine को लगाने की जरुरत नहीं है तीसरे category में वो लोग आते हैं जिनको first dose से allergy हो चुकी होती है severe reaction हो चुका होता है उनको second dose लगवाने की जरुरत नहीं होती है तो ये कुछ खास contraindication भी है इस vaccine का अब अगर हम लोग इसके type की बात करते हैं तो आप देखो generally vaccine तीन approach से बनता है पहला whole, दूसरा subunit and तीसरा genomic approach कहने का मतलब ये होता है अगर हम लोग whole की बाते करें तो या तो whole bacterium को या तो whole virus particle को use किया जाता है एजे vaccine इसमें क्या करेंगे तीन variety में इसको भी बांट दिया जाता है या तो ये killed हो सकता है या तो ये live attenuated हो सकता है या तो viral vector हो सकता है तो killed में आपकी जो antigenic properties है आपका जो virus है उसे kill करकर इसे vaccine को prepare किया जाता है secondly, live attenuated में virus तो of course live होता है लेकिन इसके antigenic property को nil कर दिया जाता है इसलिए नाम live attenuated रखा गया है और तीसरा अप्रोच होता है viral vector इसमें एक different virus को use किया जाएगा और ये virus ऐसा होता है जिनकी antigenic property को nil कर दिया जाता है कुछ में replicating type और कुछ में non-replicating type use करते हैं अगर non-replicating type आप use कर रहे हो तो ये virus ये virus particle आपके body में enter करके कभी replicate नहीं करेगा अगर दूसरा आप replicating type use करते हो तो ये virus particle आपके body में enter करकर replicate भी करेगा लेकिन एक अच्छी बात यहाँ पर ये है क्योंकि इसके antigenic properties को virulent properties को nil कर दिया जाता है तो ये आपके body में enter करने के बाद किसी भी तरीके का disease produce नहीं करेगा ये केवल जिस काम के लिए अंदर भेजा गया है उस काम को ये execute करेगा and finally destroy हो जाएगा जो दूसरा approach था वो था sub unit, sub unit में whole bacterium या whole virus को use नहीं करते हैं उसमें केवल उन खास units को use किया जाता है जो की immune response के लिए responsible हो and आपके अंदर जाकर भी ये disease produce नहीं करें जो तीसरा approach है जो की अभी under research में है ये है genomic approach कुछ vaccines हला कि अभी भी market में available हैं अगर आप genomic approach भी देखते हो तो corona related आप देखोगे तो mRNA vaccine खासकर Moderna vaccine and Pfizer-Bandtech ये भी mRNA vaccine होती है इसमें genomic approach utilize किया गया है तो खुल मिलाकर ये होता है varieties of vaccines जिसमें अगर हम लोग आज COVID shield की बात करें तो COVID shield में जो viral vector है वो chimpanzee adenovirus को लिया गया है and ये adenovirus of course antigenic properties में ये nil है ये just एक vector की तरह काम करता है एक media की तरह काम करता है जो एक component को जो आपके instructions को आपके body में पहुचाता है तो it is just a mediator और ये mediator ये vector non-replicating है ये आपके body में जाकर multiply नहीं करता है तो chimpanzee adenovirus को जिसको एक vector के रूप में यहाँ पे काम में लिया जा रहा है सबसे पहले इसके antigenic property को निल किया जाता है जिसके वज़े से disease producing effect इसका निल रहता है ये आपके body में enter भी करेगा तो ये disease produce नहीं करेगा प्लस वो factor जिससे ये multiply करता है जिससे ये replicate करता है उसे भी निल कर दिया जाता है अब इस vector में कुछ खास instructions डाल कर हमारे human body में छोड़ा जाता है intramuscularly डाला जाता है ताकि वो human cells तक पहुँच सके और human cells में पहुँच कर human cells के genomic material के साथ interact करकर वो दीरे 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 spike proteins का निर्मान करता है और ये वही spike proteins है जो coronavirus के surface पे मिलता है लेकिन ये spike protein dangerous नहीं होता है ये spike protein आपको disease produce नहीं करता है होता क्या है कि इस spike protein के against antibodies का production होता है ये antibodies protective antibodies होते हैं against coronavirus अब जब कभी human body coronavirus के contact में आएगा तो ये antibodies आपको बचा कर रखेगा coronavirus के infection से तो ये कुल मिलाकर mechanism होता है कि किस तरीके से covid shield vaccine को दिया जाता है body में and कैसे ये immune response produce करता है ये vaccine prime boost technique पे काम करता है जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जितने भी vaccines हैं जो double dose में लगता है या triple dose में लगता है generally वो prime boost technique पे अधारित होते हैं होता इसमें क्या है कि जब आपने पहला dose लगवाया है तो आपके body का priming हो जाता है आपके body के अंदर कुछ खास antibodies बनते हैं और वो circulation में रहते हैं कुछ खास दिनों तक ही लेकिन कुछ दिनों के बाद ये antibodies का level धीरी-धीरे कम होता जाता है तो नियत समय पे अगर निधारित समय पे आपने second dose लगवा लिया है तो फिर आपके immune system का boost हो जाता है तो immune system boosting में क्या होता है ये antibodies लंबे समय तक persist करता है आपके body में secondly, कुछ memory cells में convert हो जाता है and वो antibodies release करता है lifelong बहुत लंबे समय तक release करता है जब भी आप COVID-19 के contact में आओगे तो आपके body में इन antibodies का production शुरू हो जाएगा और ये coronavirus से लड़ाई करने में सहयक होगा तीसरा जब आप second dose लगा लेते हो तो आप में T cell lineage का भी activation हो जाता है यहाँ पे T cells भी active हो जाता है तो कुल मिलाकर ये vaccine भी prime boost technique पे काम करता है लेकिन आज हम लोग इसकी बात इसलिए कर रहे है क्योंकि देखा ये जा रहा है कि जब आपने दो dose लगवा लिया है COVID-Shield का तो कुछ महिनों में 6 महिने के बाद 7 महिने के बाद इसका level धीरे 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 कम होता जा रहा है ये आपको lifelong immunity नहीं produce कर रहा है तो यही आज के चर्चा का विशय है worldwide इसी चीज़ पर रिसर्च चल रही है कि क्या दो-डोज sufficient है या नहीं है COVID-Shield का तो कुल मिला का रिसर्च में ये देखा गया है 1st dose 14 to 15 days के बाद आपको protection शुरू करता है 2 से 3 महने तक इसका protection रहता है and second dose जो generally आप 2 से 3 महने के बीच में लगा लेते हो तो इसका protection next 6 महने तक चला जाता है बट 6 महने के बाद क्या 6 महने के बाद फिर antibodies का level low होना शुरू हो जाता है उस समय हमें 3 दोज की जरूरत है Yes यही कहा है हमारे chairman and managing director Dr. Cyrus S. Poonawala उनका भी यही कहना है कि 3 दोज को 6 महने के बाद लगा लेना चाहिए तब ही आपको एक लंबे समय तक immunity मिलेगी अब हमने weight इसी बात का है कि कब government of India कहती है कब हमें green signal मिलता है और जाकर हमें 3 दोज लगवा लेना होता है तो आज का जहां तक session था मैं आप लोगों को बस यही कहना चाह रहा हूँ कि जिन लोगों ने भी cove shield injection लगाया है attentive रहे हो सकता है धीरे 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 antibodies का level कम होता जाएगा तो आप लोग attentive रहें जैसे ही 6 months का period गुजरता है जैसे ही भात सरकार green signal देती है immediately जाए and तीसरा dose लगवा करा है रहे गई बात ये लोग सोच रहे हैं कि हमने तो बहुत गलत किया इस injection को लगवा कर ये बहुत तकलीफ में है पचता रहे हैं आज के date में तो उनको मैं कहना चाहूँगा नहीं ऐसी कोई बात नहीं है बहुत सारा injection, बहुत सारा vaccine market में available है अगर आप देखो, for example, hepatitis A hepatitis A का अगर एक injection की बात करें जो कि live attenuated होता है single dose में lifelong effect देता है वहीं पे hepatitis A का दूसरा injection जो कि inactivated होता है, killed होता है दो dose की requirement होती है 6 महिने के difference में तो दोनों में आप protection देखते हो तो lifelong मिलता है efficacy भी आप देखते हो तो almost 90-95% efficacy दोनों injection का है इसका ये तो मतलब नहीं है कि आपने अगर दूसरा injection लगाया है तो आपका immunity बिलकुल low हो गया है और पहला injection अगर आपने लगवाया होता आप भी lifelong protection में हो सकता है चले जाएं इसलिए आज के date में फ्लीज घबराये नहीं चिंता ना करें निश्चंत रहें लेकिन attentive जरूर रहें जैसे ही तीसरा dose launch होता है इमिरेटली जाएं और लगवाएं बाकी रहे गई बातें इस content को लेकर कोई आपके इमन में query है कोई question है कैसी भी problem है मेरे को comment box में आप डालो हर बार की तरह आपको answer जरूर दे दिया जाएगा Thank you